Hello guys, most welcome back to our YouTube channel Gyan with sachin. तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे polytechnic 1st semester के communication skill फर्स्ट के कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और टॉपिक को जो आप सभी के एग्जामिनेशन में बेहतर मार्क्स देने में आप सभी को कामयाब हो जाए। तो बिल्कुल आज के इस वीडियो में आप सभी को communication skill के बारे में कंप्लीट नॉलेज दूंगा और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ आप सभी के साथ पेश आया हूँ। साथ ही साथ मैं आप सभी को बता दूं कि communication skill ऐसा एक सब्जेक्ट है जो आप सभी को सबसे ज़्यादा नंबर देने में यही सब्जेक्ट कामयाब होगा। ठीक है, अगर आपको थोड़ी कम भी नॉलेज है, अगर आप सभी की हैंड राइटिंग अच्छी है, थोड़ी इंग्लिश की जो प्रैक्टिस है अच्छी है, तो कहीं ना कहीं आप सभी के एक शानदार स्कोर आप सभी के communication skill में हो सकते हैं। हमने भी 46 मार्क्स गेन किया था इस communication skill के सब्जेक्ट में, तो बिल्कुल भी आप सभी भी 45 प्लस गेन करोगे। इस वीडियो को देखो और कंप्लीट वॉच करो और हमारी इस बातों को ध्यान से समझना, कहीं ना कहीं आप सभी की बेहतर स्कोर आने के पूरे चांसेज हैं। चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। अगर आप भी अभी तक महत्वपूर्ण प्रश्न के नोट्स वाले ग्रुप में नहीं ज्वाइन हुए हैं तो ज्वाइन हो जाइए। आप सभी के पास अभी भी 10 से 15 दिन का वक्त है और इस 10 से 15 दिन के वक्त में आप सभी अपने polytechnic 1st semester के बेहतरीन तैयारी को अंजाम दे सकते हैं। ठीक है, तो इस नंबर पे आपको कॉल करके मात्र 19 रुपये हमने प्राइस रखा है और polytechnic 1st semester की जानदार नोट्स हिंदी में लेकर अपनी सारी तैयारी को आसानी से कर सकते हैं। तो फिलहाल चलते हैं अपने उन क्वेश्चंस की तरफ जो आप सभी के लिए बेहतर साबित होने वाले हैं। ये तो आप सभी के यूपी polytechnic 1st semester के लिए ही डिजाइन किया गया है, लेकिन इसे बिहार polytechnic, उत्तराखंड polytechnic, मध्य प्रदेश polytechnic सभी स्टूडेंट्स देख सकते हैं, क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चंस हर जगह पर पूछे जाते हैं। ठीक है, तो चलिए हम अपने polytechnic 1st semester 2021 के क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करने हैं। ठीक है, तो देखिए आप सभी को चार प्रकार के क्वेश्चंस तैयार कर लेने हैं। ठीक है, इसमें आप सभी को ये 12 नंबर का पहला टॉपिक पूछा जाता है। ठीक है, 12 नंबर में अब क्या-क्या पूछेगा समझ लो, मैं बताता हूँ आप सभी को। इस क्वेश्चंस को भी देख लो और मैं जो आप सभी को क्वेश्चंस बता रहा हूँ उन क्वेश्चंस को आप तैयार करके जाना, उन क्वेश्चंस के अलग कहीं नहीं पूछेगा। ठीक है, पहला नंबर तो आपको कम्युनिकेशन के बारे में पता च-, होना चाहिए कि कम्युनिकेशन होता क्या है। ठीक है, और इनके पार्ट्स क्या-क्या हैं। ठीक है, चलिए ओरल कम्युनिकेशन, ठीक है, written communication, formal communication, informal communication, verbal communication, non verbal communication. ठीक है, इन इतने छहों के लिमिटेशन, एडवांटेज और ये एक्चुअल में होते क्या है। ठीक है, और communication, what is communication and its type, मतलब इसमें क्या-क्या पार्ट्स हैं, सेंडर, रिसीवर, डिकोडर। ठीक है, और उसके साथ साथ ही what is a barriers in communication. बस इतने टॉपिक यानी 9 क्वेश्चंस तैयार कर लो, जिसमें से आपको 3 क्वेश्चंस फिर से देखने को मिलेंगे 9 में से। मैं आप सभी से फिर से रिकमेंड कर रहा हूँ, अगर आपको उन 9 क्वेश्चंस में 3 क्वेश्चंस नहीं देखने को मिले तो प्लीज़ चैनल पर आकर कमेंट कर देना कि मेरा एक क्वेश्चन छूट गया आपकी वजह से। तो प्लीज़ मैं आप सभी को अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के आधार पर ही बता रहा हूँ, polytechnic 1st sem के एक्सपीरियंस के आधार पर ही बता रहा हूँ, और प्रीवियस कई क्वेश्चन, प्रीवियस कई क्वेश्चन पेपर को एनालाइज करने के बाद ही बता रहा हूँ कि आप सभी को व्हाट इज कम्युनिकेशन एंड इसके जो भी पार्ट्स हैं उनको तैयार कर लेना है, व्हाट इज बैरियर कम्युनिकेशन याद कर लेना है, और फिर oral, written, verbal, non verbal, formal, informal, इनको इनको याद कर लेना है और इनके एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज, ठीक है। बस इतने ही क्वेश्चन हैं, 6 3 9, ठीक है। बहुत ज़्यादा से ज़्यादा 4 पन्ने या 5 पन्ने के अंतर्गत आएगा। कहीं से भी नोट कर लो या आप सभी हमारे क्रैश नोट्स वाले ग्रुप में जुड़ जाओ, मैंने ऑलरेडी आप सभी को दिया है, वहाँ से आप तैयार कर लो, कहीं से भी तैयार कर लो, इसके अलावा कहीं नहीं पूछेगा और ये 12 नंबर आप सभी के हाथ में होंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट दूसरे क्वेश्चंस के ऊपर डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो आप सभी से पूछेगा कि एक भी ना, एक नाउन बताओ और उसके दो एग्जाम्पल बताओ, ठीक है। तो नाउन पूछ सकता है आप सभी का, वर्ब पूछेगा, एडवर्ब पूछेगा, तीन में से एक पूछेगा, ठीक है। नाउन पूछ सकता है, प्रोनाउन भी याद कर लेना क्योंकि हमारे सब्जेक्ट में प्रोनाउन भी है। नाउन, प्रोनाउन, वर्ब, एडवर्ब, ठीक है। इनमें से वर्ब एडवर्ब में टाइप नहीं पूछेगा, वर्ब एडवर्ब में सिर्फ आपके क्या पूछेगा, डायरेक्ट वर्ब की डेफिनेशन या एडवर्ब की डेफिनेशन, ठीक है, या एडजेक्टिव की डेफिनेशन, ठीक है। उसके साथ साथ ही नाउन प्रोनाउन के टाइप्स पूछ सकता है, तो नाउन प्रोनाउन के टाइप और एक एक एग्जाम्पल, और वर्ब एडवर्ब एंड एडजेक्टिव तीनों की सिर्फ डेफिनेशन और एक एक एग्जाम्पल, ठीक है, या दो दो एग्जाम्पल याद कर लेना आप। ये 4 नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है, 2 नंबर आपके डेफिनेशन के, 2 नंबर एग्जाम्पल के, ठीक है। क्लियर हो गई बात। तो आप सभी के नाउन, प्रोनाउन, एडवर्ब, एडजेक्टिव, ठीक है, इससे ज़्यादा का आगे नहीं है। प्रीपोजिशन, कंजक्शन, इंटरजेक्शन, इन सब चीज़ों को नहीं दिया गया है आपके सिलेबस में, तो इतना ही याद करना है। लेकिन इस बार चांसेज है कि आपका प्रोनाउन या एडजेक्टिव पूछ लिया जाए, क्योंकि लास्ट ईयर एडवर्ब पूछा गया, लास्ट ईयर एडवर्ब, उसके लास्ट ईयर में क्या पूछा गया, नाउन, जो जिस पेपर को आप देख रहे हो उसके पहले क्या, उसके पहले भी क्या पूछा गया था, उसके पहले भी पूछा गया था प्रोनाउन कुछ टाइप्स, ठीक है। तो इस बार चांसेज है कि आपसे एडवर्ब पूछ लिया जाए या एडजेक्टिव पूछ लिया जाए, ठीक है, चेंज करके पूछा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है कि fill in the blanks with correct form of verb given in the brackets, ठीक है। तो आपको 4 क्वेश्चंस दिए होंगे जिसमें ब्रैकेट में आपको करेक्ट फॉर्म भरना होता है। तो इसकी प्रैक्टिस आप डियर सर के नाम से यूट्यूब चैनल पर डाल लेना, डियर सर वर्ब, अ, क्या नाम है, फीलिंग्स, तो आप सभी के पास आ जाएगा। और उन्होंने सिर्फ 20 से 25 मिनट की वीडियो में इतनी अच्छी तरीके से समझाया है कि आप सभी को एकदम कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। ये आप सभी के 4 नंबर में पूछा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है हमारा डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट स्पीच, तो उसके साथ साथ ही पैसिव वॉइस, ठीक है, ये पैसिव वॉइस है। तो आप सभी को पैसिव वॉइस एकदम अच्छी तरीके से तैयार कर लेना है, क्योंकि यही 4 नंबर में पूछा जाता है। और पैसिव वॉइस इतना इजी इजी पूछेगा जिसका कुछ लिमिट नहीं है। जैसे आप देख सकते हैं, poem did not ring the bell in the passive voice, ठीक है। You must take the patient to hospital, passive voice, ठीक है। Many laws were being violated flagrantly, ठीक है।
चलिए, let this dispute be settled peacefully, ठीक है। तो ऐसे ऐसे IUPAC पूछेंगे कि बिल्कुल आप सभी को बस छोटे छोटे से कॉन्सेप्ट हैं तैयार कर लेना। लेकिन बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनको communication skill बिल्कुल समझ में नहीं आती। एक पंक्चुएशन का क्वेश्चन पूछता है, ठीक है, इसमें क्या पूछेगा कि आप सभी को पंक्चुएट करना होता है। तो ये डायरेक्ट इनडायरेक्ट का दिख रहा है, सीधा डायरेक्ट इनडायरेक्ट का ही पूछता है, सिर्फ आपको कामा और इन्वर्टेड कामा लगाना होगा, ठीक है। I said the police inspector comma inverted I have done nothing wrong, फिर इन्वर्टेड कामा क्लोज, ठीक है। तो ये बहुत पंक्चुएशन बहुत ईजी पूछता है, ठीक है। तो आप सभी को क्या नाम है, डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच का पंक्चुएशन तैयार कर लेना है। और इस तरीके के डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच भी पूछे जाएंगे आप सभी से, और दो दो नंबर के पूछे जाएंगे। तो डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच अगर आप सभी को तैयार रहेगा तो बिल्कुल अच्छी तरीके से कर पाओगे, ठीक है। जैसे यहाँ पर दिए गए हैं, teacher said to the boys don't make a noise, ठीक है। Father told me that he had bought a book for me, तो इसको एक को डायरेक्ट स्पीच में, एक इनडायरेक्ट स्पीच में, ठीक है। तो इस तरीके से पूछता है। चार नंबर में पूछेगा, तीन क्वेश्चन दे दिए जाते हैं, एक करना होता है, ठीक है, सॉरी दो करना होता है, ठीक है, या आप सभी को दो ही क्वेश्चन दिए जाएंगे, वो पेपर के ऊपर डिपेंड करता है। अब सबसे ज़्यादा नंबर कहाँ मिलते हैं कि यहाँ पैराग्राफ राइटिंग में, ठीक है। अब जैसे कोई भी पैराग्राफ राइटिंग दे दिया जाएगा, उस पर लिखना है, तो अब उसमें आपको क्या करना है, इसमें आपको ये करना है कि आप कुछ भी टॉपिक याद रहे, अगर समझ में नहीं आता, कुछ भी टॉपिक याद रहे, लेकिन छोड़ के नहीं आना, दो पन्ने लिखना है उससे रिलेटेड, हेल्थ इज वेल्थ बार बार उसमें शो करता रहे और लिख के आना है, पूरे नंबर मिल के आएंगे, पूरे मिल नंबर मिल जाएंगे, ये गारंटी हमारी है। बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने कुछ भी लिखा है फिर भी उनके चालीस प्लस स्कोर है, ठीक है। और नोटिस किस तरीके से लिखना है, क्योंकि नोटिस में नोटिस किया जाता है कि आपने किस तरीके से नोटिस किया है, ठीक है। तो उसके लिए मैंने पर्टिकुलर एक वीडियो बनाई है नोटिस राइटिंग की, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, आप जाकर के चेक कर लेना। आपको नोटिस लिखने की एक शानदार प्रैक्टिस मिल जाएगी और उसके हिसाब से अगर आप नोटिस लिखते हो तो पूरे छः के छः आप सभी के स्कोर आपके हाथ में होंगे। तो नोटिस में बहुत कुछ चीज़ें कंसीडर की जाती हैं। मैंने डेप्थ में बारह मिनट के इस वीडियो में समझाया है कि नोटिस किस तरीके से लिखा जाता है, बहुत सारे बच्चों ने देखा है, तो आप भी जा कर के देख सकते हो। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही इन्फॉर्मेशन था, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye, tata, love you all.